नमस्कार दोस्तों इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि ओस्टियोडान तैबलेट का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है। कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है हमारे शरीर में दातों और हड्यों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम बेहत ही जरूरी होता है हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्यों और दातों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे ब्लड में हो तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है, जिसकी वज़ा से धीरे धीरे हड्डियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं. हड्या कमजोर होने की वज़ा से हड्यों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है। कैल्शियम की कमी की वज़ा से दातों की जड़े कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दातों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है कैल्शियम की कमी की वज़ा से बच्चों में रिकित्स हो सकता है और 19 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों में ओस्टियो मलेशिया और ओस्टियो पोरोसिस होने का रिस्क अधिक हो जाता है Osteoporosis एक हड्यों का रोग है, जिसमें हड्या बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है, जिसकी वज़ा से हड्यों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी fracture हो सकता है शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर शरीर की हड्यों और जोडों में दर्द रहने की समस्या भी हो सकती है कैल्शियम के साथ विटामिन D भी लेना जरूरी होता है, शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है क्योंकि vitamin D शरीर में calcium के अवशोशन में मदद करता है और शरीर में vitamin D की कमी होने पर शरीर भोजन से calcium का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है जिसकी वज़ा से शरीर में calcium की कमी हो सकती है अगर आप calcium की कमी को पूरा करने के लिए अकेले calcium के supplements ले रहे हैं तो ऐसी स्थिती में आपके द्वारा लिए जाने वाले calcium के supplements बेकार हैं क्योंकि vitamin D के बिना आपके शरीर में calcium का अवशोशन नहीं होगा और आपके द्वारा लिए जाने वाले calcium के supplements पेशाप के जरिये शरीर से बाहर निकल जाएंगे इसलिए calcium और vitamin D को एक साथ लेना जरूरी होता है Osteodon Tablet में calcium के साथ साथ vitamin D भी होता है इसलिए आपको vitamin D के supplements अलग से लेने की जरूरत नहीं होती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की Osteodon Tablet का उपयोग किन conditions में किया जाता है Osteodon Tablet का उपयोग शरीर में calcium की कमी होने पर हड्यों में fracture होने पर rheumatoid arthritis और osteoarthritis होने पर शरीर के जोडों हड्यों वा मासपेशियों में दर्ध होने पर नियूरोपैथिक दर्ध होने पर यानी नसों का दर्ध होने पर डाइबिटिक नियूरोपैथी होने पर गर्भवती महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Osteoporosis होने पर Osteomalacia या Ricketts होने पर शरीर में nutrition की कमी होने पर शरीर में दातों, जोडों और हड्यों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए और जो व्यक्ति मिर्गी या दौरों की दवाईया ले रहे हैं जैसे Phenobarbital Phenitoin उन व्यक्तियों को भी Dr. Osteodon Tablet को लेने की सला दे सकता है अब हम डिसकस करेंगे की किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है और किन व्यक्तियों को Osteodon Tablet को लेने की जरूरत पढ़ सकती है जो व्यक्ति शुद शाकाहारी डाइट लेते हैं और दूद दही जैसे डेरी प्रोडक्स का सेवन बहुत कम मात्रा में करते हैं ऐसे व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है इसलिए ऐसे व्यक्तियों को Osteodon Tablet को लेने की जरूरत पढ़ सकती है महिलाओं में मेनोपोस के बाद इस्ट्रोजन हॉर्मोन का प्रोडक्शन कम हो जाता है जिसकी वजह से महिलाओं में मेनोपोस के बाद कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है और Osteoporosis होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है इसलिए कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए और औस्टियोपोरोसिस से बचने के लिए डॉक्टर मेनोपॉस के बाद महिलाओं को भी ओस्टियोडॉन टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। अगर आप ज्यादा मात्रा में प्रोटीन या नमक का सेवन करते हैं, तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है। क्योंकि प्रोटीन और नमक का सेवन अधिक मात्रा में करने से शरीर से कैल्शियम ज्यादा मात्रा में बाहर निकलता है। अगर आपने steroid दवाओं का सेवन लंबे समय तक किया है या कर रहे हैं, तो आपका doctor osteodon tablet को लेने की सला दे सकता है, क्योंकि steroid दवाओं का लंबे समय तक सेवन करने से osteoporosis हो सकता है, इसलिए osteoporosis होने के risk को कम करने के लिए भी doctor osteodon tablet को लेने की सला दे सकता है, इसके व्यक्तियों को Lactogen Tolerance की समस्या है। उन व्यक्तियों में भी कैल्शियम की कमी हो सकती है। Lactogen Tolerance की समस्या होने पर व्यक्ति दूद को अच्छी तरह से पचा नहीं पाता है। जिसकी वजह से भी शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है। अगर किसी व्यक्ति को दूद को पीने के बाद पेट में दर्द, पेट में गैस, पेट में भारीपन, दस्त या स्टूल के अंदर फैट आती हैं, तो ये लक्षन लैक्टोज इंटॉलरेंस के हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की ओस्टियोडॉन टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है, ओस्टियोडॉन टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेकमेंडेड होता है, ओस्टियोडॉन टैबलेट को आप हलके गर्म दूद या हलके गर्म पानी के साथ ले सकते हैं, आम त पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको ओस्टियोडॉन टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए ओस्टियोडॉन टैबलेट को कितने समय तक लेना चाहिए यह उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार प पने उत्पाध जैसे पनीर और दही में भी कैल्शियम अधिक मातरा में पाया जाता है। इसलिए अगर आप अपने शरीर की कैल्शियम की कमी को प्राक्रितिक खाद्याय पदार्थों से पूरा करना चाहते हैं, तो आपको इनका सेवन परियाप मात्रा में करना चाहिए। एक लीटर दूद में लगभग 1300 mg कैल्शियम होता है। अगर कोई व्यक्ति या बच्चा प्रती दिन एक लीटर दूद को दो भागों में बाट कर सुभा शाम पी लेता है। तो उसमें कैल्शियम की कमी नहीं होती है। इसके अलावा मूंग दाल, बादाम, नारियल, सोया बीन, आम, संतरा और आवला भी कैल्शियम से भरपूर होते हैं। इसलिए इनका सेवन आपको भरपूर मात्रा में करना चाहिए। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ओस्टियोडॉन टैबलेट एक बहुत ही सुरक्षित दवा है। और ज्यादातर व्यक्तियों में ओस्टियोडॉन टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन अगर आप osteodon tablet को recommended dose से ज्यादा dose में लेते हैं तो इसकी वज़ा से blood में calcium का level ज्यादा हो सकता है, जिसको hypercalcemia भी कहते हैं, शरीर में calcium का स्तर ज्यादा होना भी लुकसान दायक होता है, कुछ research में यहाँ पाया गया है कि blood में calcium का level ज्यादा होने से दिल से संबंधित रोग होने का रिस्क अधिक हो जाता है, किटनी में पत्री होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है, इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना osteodon tablet को ज्यादा डोज में या ज्यादा लंबे समय तक लेने से बचना चाहिए, अब हम discuss करेंगे कि osteodon tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, थाइरोइड की tablet और osteodon tablet को एक साथ नहीं लेना चाहिए, क्योंकि थाइरोइड की tablet और osteodon tablet को एक साथ लेने से थाइरोइड की tablet का अवशोशन कम हो सकता है, जिसकी वजह से थाइरोइड की टैबलेट की प्रभावशीलता कम हो सकती है अगर आप थाइरोइड की टैबलेट को लेते हैं तो आपको थाइरोइड की टैबलेट और ओस्टियोडॉन टैबलेट में 8 से लेकर 10 घंटे का गैप रखना चाहिए किडनी की कोई समस्या होने पर और किडनी में पत्री होने पर ओस्टियोडॉन टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए आपको ओस्टियोडॉन टैबलेट को लेते समय आईरन के सप्लिमेंट लेने से बचना चाहिए क्योंकि कैल्शियम के साथ आइरन के सप्लिमेंट लेने से कैल्शियम शरीर में आइरन के अवशोशन को रोक सकता है विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ओस्टियोडॉन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं